आज सब कुछ है कितना अलग, आज कुछ तो नई बात है।
अनुज को तेरे जीवन में भेजना कान्हा जी के हाथ में था, उसे अपने मन में आने देना तेरे हाथ में है।
नए सपने नई आशा, मन ने सीखी नई भाषा।
अरे स्वीकारी ले तने प्रेम छे मारी माँ।
अनुज जी को भी तो देखभाल की जरूरत है, और वो आपसे अच्छी कौन कर सकता है।
अनुपमा हो अनुपमा।
इस रिश्ते का क्या नाम है मुझे नहीं पता मम्मी, लेकिन इस रिश्ते का मतलब मुझे समझ में आ गया। मान।
I really hope एक दिन मैं भी आपके लिए मेहंदी पीसूं।
मेरे अनुपमा के दोस्त का इस घर में, इस गली में सम्मान से स्वागत है।
अनुपमा अनुपमा अनुपमा।
हाय मम्मी, अनुज अंकल कैसे हैं?
पर ठीक है, घर पे आ गए।
Thank God. आप तो बहुत डर गई होंगी ना?
हाँ, बहुत बहुत डर गई थी।
होता है, स्कूल में मेरी बेस्ट फ्रेंड को चोट लगी थी ना, तो उससे ज्यादा तो मैं रोई थी। अनुज अंकल भी तो आपके बेस्ट फ्रेंड है ना?
हाँ बेटा सुन, तुझे लगता है ना कि मम्मी के भी फ्रेंड हो सकते हैं?
हाँ मम्मी, अभी तो मैंने कहा कि वो आपके बेस्ट फ्रेंड है, आप क्यों पूछ रहे हैं?
नहीं, ब, बस ऐसे ही।
मेरी भी बात करवा दे बेटा।
हाँ आ, मम्मी आप बापूजी से बात करो, ठीक है? बाय।
अपने लिए सोचने से पहले अपनों का मन टटोल रही है।
जी बापूजी, अब क्या करूं? सब कहते हैं ना कि अपने बारे में सोच अनुपमा, खुद के बारे में सोच, हम बनकर नहीं मैं बनकर सोच। पर माँ का मन बहुत बड़ा होता है, उसमें वो खुद भी होती है और साथ में बच्चे भी होते हैं। लोगों के लिए माँ और बच्चे अलग अलग होते हैं, लेकिन माँ के लिए माँ के लिए तो बच्चे उसी का एक हिस्सा होते हैं।
अब तो तोशु भी तेरे साथ है और मैं और समर तो तेरे पुराने चीयर लीडर्स है ही।
<laughs>
अभी तो मैंने लीला को भी बताया कि तू रात वहीं रोकने वाली है। सोचा था विस्फोट होगा, कुछ नहीं हुआ।
सच?
हाँ बेटा। और एक तू है जो आज भी फैसला लेने से पहले हमारे बारे में, बच्चों के बारे में सोचती है, पूछती है, हमसे पूछती है। ऐसा करने की तेरी आदत है, जरूरत नहीं है बेटा। तेरी लाइफ है, आगे बढ़ के तेरा मन करे वो डिसाइड कर। तेरी वो देविका कहती है ना, बिंदास आगे बढ़। और रही बात अनुज के घर रुकने की, तो बेटा बात जिसे बनानी हो वो चाहे तू कश्मीर में रहती हो और अनुज कन्याकुमारी में रहता हो तो भी बात बनाएगा ही। तो लोगों की फिक्र छोड़ और वो कर जो सही है। अनुज को किसी अपने की जरूरत है बेटा। गोपी कब तक ये अकेला सब कुछ करता रहेगा? नर्स आके देखभाल कर लेगी, पर किसी अपने की देखभाल की बात ही कुछ और है बेटा। अनुज चाहे कहे ना कहे, पर उसे तेरी जरूरत है। अनुज के पास रहेगी तो तुझे शायद अपने दिल की बात सुनने में भी आसानी रहेगी। जिसके मन में गलत बात आनी होती है वो तो हजार मील दूर रहने के बाद भी आती है, और जिसके मन में नहीं आनी होती वो एक छत के नीचे रहते हुए भी नहीं आती। तू पूरे मन से जा और रात का खाना लेके तो वहां आ जाएगा। रखता हूँ।
अच्छा बापूजी, जय श्री कृष्ण।
जय श्री कृष्ण बेटा।
कान्हा जी thank you. मैं तो आपसे हमेशा यही मांगती थी कि कभी तो किसी बात पे तो मेरा पूरा का पूरा परिवार मेरे साथ खड़ा हो, और आज देखिए ना, पूरा का पूरा परिवार मेरा साथ दे रहा है। Thank you. आप तो जानते हैं ना कि मुझे अनुज की तरह शायरी नहीं आती और ना ही ऐसे बड़े बड़े शब्द आते हैं। बस सीधी सी बात कहती हूँ, सीधी सी बात समझ में आती है। और ये अच्छी तरह से समझ में आ गया है कि जिंदगी का कोई भरोसा नहीं है। जो है अब है, इसी वक्त है, इसलिए मन की बात कहने में देर नहीं करनी चाहिए। मैं अनुज से जाके कह दूंगी कि मैं उनके और अपने रिश्ते के बारे में, हम दोनों के बारे में सोचने के लिए तैयार हूँ। कह दूंगी कि मैंने अपने मन को इजाजत दे दी है।
अनुपमा अनुपमा हो अनुपमा।
जय श्री कृष्ण।
अनुपमा।